हाई गुड मोर्निंग मैं उमीद करता हूँ आप सब काफी अच्छे होंगे और लाइफ में काफी अच्छा कर भी रहे होंगे जैसे आपने थमनेल देखी लिया होगा कि आज हम किस बारे में बाते करने वाले हैं तो टाइम जादे ना लेते हुए हम वीडियो स्टार्ट करते हैं जैसे यह बात चल रही है डी आरेक्स नपमोल पी की अब डी आरेक्स नपमोल पी नीमोसलाइट एंड परसिटमोल इसका कमपोजिशन होता है हम बात करेंगे इसके यूज की, कॉंटरडक्शन की, मोड ओफ एक्शन और डोज और लास्ट में हम बात करेंगे साइड इफक्ट की क्योंकि हर एक मेडिसीन का अपना एक साइड इफक्ट होता है अभी जैसे आपने देखिलिया है कि नीमोसलाइट परसिटमोल, अभी नीमोसलाइट परसिटमोल दोनों कमपोजिशन एक साथ है दोनों यह मेडिसीन एक कलास की है कि हर एक क्लासिफिकरिकरिकरिकरिकरिकरिकरिकरिकरिकरिकरिकरिकरिकरिकरिकरिकरिकरिकरिकरिकरिकरिकरिकरिकरिकरिकरिकरिकरिकरिकरिकरिकरिकरिकरिकरिकरिकरिकरिकरिकरिकरिकरिकरिकरिकरिकरिकरिकरिकरिकरिकरिकरिकरिकरिकरिकरिकरिकरिकरिकरिकरिकरिकरिकरिकरिकरिकरिकरि एजीली रेकरनाइज हो कि भी हाँ ये उस मेडिसीन की है मतलब उस क्लास की मेडिसीन है तो जैसे हमने बात की नीमोपेरा इसको इंसोर्ट में नीमोपेरा भी बोलते हैं اور इसका ब्राण्ड condem tenth में DRX नप्मल पी अब नीमोपेरा किस क्लास की ड्रग है पहला question यही हो जाता है तो नीमो पहला है NSAID की, अब NSAID होता क्या है, अब आपको आप सोच रहों किया रही, NSAID क्या होता है जो लोग जानते हैं, तो उनको तो पता है, अभी आप नहीं जानते हैं, तो आपके लिए question mark होगे न, कि यार यह है क्या, तो NSAID वो ड्रग होती है, पहले हम NSAID की फुल फॉर्म देगे लेते हैं, क्या होती है तो NSAID NSAID यह होता है, NSAID अब जितनी भी यह, मतलब इस क्लास में ड्रग आएंगी, जैसे एसिकलोफनेक, वो सेमिस की है आपका न, मतलब नीमोसलाइड, पैरसिटामोल, पैरोक्सीकेम, यह सब NSAID में ही आता है पैरोक्सीकेम भी एक पैंकिलर है तो अब बात कर लिते हैं नीमोसलाइड, पैरसिटामोल, इन दोनों का यूज पेन, द्रद, इंफ्लामेशन, मतलब सूजन में इनका यूज होता है अब एक बात कर लिते हैं हम इसकी कि यह काम कैसे करती है यह काम करती है मतलब NSAID की जो ट्रग होती है वो क्या करती है मतलब होता है ना कि fever, fever हुआ कैसे fever ऐसे तो है नहीं कि कोई बहार से किसी मतलब हवार से fever होगया नहीं ऐसा नहीं होता है तो हमारी बोडि में कुछ cells होती है जिसको मतलब जिन्ज की वैसे fever होता है तो जो प्रोश्टर ग्लैंडिंग सेल होती है उसकी quantity बढ़ जाती है उसी की वैसे यह मतलब fever हो जाता है तो यह जो नीमोपेरा है यह जो नपमोल पी है यह क्या करती है यह इसको ही इनिबिट कर लेती है मतलब अगर हम इसको medical language में बात करें तो एक acid होता है arconic acid arconic acid क्या करता है यह produce करता है प्रोश्टर ग्लैंडिंग सेल को प्रोश्टर ग्लैंडिंग जब ज़्यादा होती है तो वो मतलब वो एक्टिवेट करती है fever को, pain को, inflammation को अब यह जो drug होती है मतलब यह जो निमोपेरा, यह जो नपमोल पी है यह क्या करेगी यह इसी परकिरिया को रोक देगी मतलब उस परकिरिया को block कर देगी जब वो परकिरिया block होगी तो हमारी जो यह है फीवर डाउन हो जाएगा और आपका मतलब हमारी बोडी ठीक हो जाएगी कोस्ट्टू को ये ब्लोक कर देती है तो अभी हमने जाना कि ये काम कैसे करती है बाकी तो बहुत लंबी इसकी डेटेल हो जाएगी फीड वीडियो काफी लंब हो जाएगा इसलिए हम इसको सोट में कर लेते हैं अभी आप ये समझिए कि ये जो निवो पैरा है ये प्रिश्टग लेंडिंग जो सैल है उसको ब्ल कर देता है अभी बात कर लेते हैं इसकी डोज की तो निमसलाइट परसिटमोल का जो डोज है दोनों का एक साथ में सुबह साम अप इसको ले सकते है्ए यह अब अगर अगर आप बच्चों की का करते है तो बच्चों में तो थोड़ा सा यह pinch को इस आप सिंगल ने मचिक को स्ब्रबाइब करना चीज है ऐसा है कि इसको determination जो आठारा साल से उपर है वह इसको ले सकता है और अभी अगर हम इसके ब्रांड नेम की बात करें तो इसके यह सेम मेडिसीन आपको काफी सारे ब्रांड नेम से मिल जाएगी जैसे निसीप पी हो गया और आपका बैस्टिसिक पलस के नाम से एक आती है बैस्टिसिक पलस नीवोसलाइट के नाम से आती है आपका और भी मतलब बहुत सारे ब्रांट है जिनके नाम से मेडिसीन आपको मिल जाएगी पर हम तो बात यहां पर टे-एक्स-वी-पी-फार्मा की कर रहे हैं तो टे-एक्स-वी-पी-फार्मा की जो यह मेडिसीन है यह आपको मिलेगी DRX-Napmol-P के नाम से अभी हम बात कर लेते हैं इसके contradiction मतलब किन चीजों से जब भी इस दवाई को ले इन चीजों से आपको बचने चाहिए यह इन चीजों के साथ आपको फिल्कुल ही नहीं लेने चाहिए तो contradiction कि हम उपर हमने यूज पढ़ा इसका class पढ़ी अभी हम बात करते हैं इसके contradiction की एलकॉल के साथ इसको फोल के भी मतले जो हाट का पेसेंट है उसको इससे बचना चाहिए किड्नी पेसेंट को भी नहीं लेना चाहिए इसको जो लेडी बच्चों को दूद पलाती है उसको नियुको पैरा नहीं लेने चाहिए आप मतलब अभी स्टेज में या आप मतलब काफी एक्स्पीरेंस ओडर हैं तो आप यह जानते हैं कि प्रसिटेमोल नहीं देते हैं उसफारी प्रसिटेमोही देते हैं जो लेडी होती है आपका जो प्रेग्नेंट लिडी होती है अभी हम बात कर लेते इसकी सेलफ लाइफ की तो तीन से पांच घंटे बोड़ी में रहती है मतलब सेल्फ लाइफ को ही बोलते हैं कि हमारी जो हमने मेडिसीन लिए हो कितने टाम तक हमारी बोड़ी में है तो तीन से पांच घंटे तक हमारी बोड़ी में रहती है बाकी आपका हम बात करेगे अभी इसके साइड एफक्ट के बारे मैं हर एक मेडिसीन का अपना सीड एफक्ट यह हम अपनी हर एक वीडयो बताते हैं तो हमेशा कोई भी मेडिसीन हो उसकेसा आपको पता होने चीए ताकि आप पेस्ट की प्रобр कॉंसलिंग कर सके तो वोमेटिंग हो सकती ये इसको लेने चोई आप नोजिया ऑक इस किन पर एसिस पड़सकते हैं इसको लेने के बाद डाइर्या हो सकता है इस टोमक अपसेट हो सकता है और हलका नीनसी आ सकती है इसको लेने से रेयर केस की बोल रहा हूं ऐसा होता नहीं है यह इसके सारा हो गया कि अगर हम इसकी अभी MRP की बात करते हैं कितने रुपे में यह मार्केट में मिल जाती है अभी अगर डियाक्सपी फार्मा की बात करो तो यह आपको दो रुपे तक टैबलेट पर टैबलेट मिल जाएगी अराम से कोई दिक्कत नहीं होगी बाकि हर कंपनी के अपना अपना अपना अपना रेट होता है कि की मार्केट में किस अवह आ रही है वह मैंने गलत बोल दाए उसके लिए सो ठैक्यू सो मच कि आपने डियक्स नपमोल पी की वीडियो को लाश्ट तक देखा और अगर यह वीडियो आपको अच्छी लगी है तो प्लीज इस वीडियो को सेर क थैंक यू सो मच्च